आज 26 सितंबर है और आज मैं ये वीडियो जो टॉपिक आपके सामने आज मैं लेके आ रहा हूँ, बेसिकली ये किसी और वीडियो में लाने वाला था, आज कुछ और बात करनी थी जिसके बारे में मैं बता देता हूँ ओवरऑल कि मैं सोच रहा हूँ कि इसके ऊपर मैं लाइव आ जाता हूँ और उससे भी अच्छा सजेशन मैं आपको ये दूंगा कि आप जाकिर नायक को फेसबुक पे हर वो व्यक्ति जिसको लगता है कि कुरान और islam बहुत अच्छी चीज़ होती है और बहुत अच्छी अच्छी बातें होती हैं ह्यूमैनिटी के लिए, तो आप एक बार उसको फॉलो करिए फेसबुक पे जाके। वो रेगुलर बेसिस पे हर कुछ दिन पे वीडियोज़ आती रहती हैं उसकी, और उसने खुद को अगर ना एक्सपोज कर दिया आपकी नज़रों में तो मैं यूट्यूब छोड़ दूंगा, इतना दावा कर सकता हूँ। लेकिन अगर आपको तब भी लगे कि वो कैसे एक्सपोज कर रहा है, ये बात तो ऐसी है वैसी है, सही तो है गलत तो है, तो उसके लिए मैं लाइव आऊँगा। डेट और टाइम आपको फेसबुक के कम्युनिटी पोस्ट में दिख जाएगा, तो आप बने रहिएगा। अगर आप कोई नया है तो मैं चाहता हूँ सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो में बने रहिएगा, क्योंकि आज का मुद्दा मुद्दा दो तीन दिन पुराना है। आ, रिपोर्ट 25 तारीख को किया गया था, यानी कि पिछले दिन, और आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। मुद्दा ये है, आपको बता दूं, यूपी के सोनभद्र में एक 23 साल की लड़की का सर कटा हुआ शरीर मिला, जिसको बाद में उसके पिता ने आइडेंटिफाई किया कि हाँ ये मेरी बेटी है, और वो शादीशुदा थी। उसने अपने पेरेंट्स के, इसके पिता का ऐसा कहना है कि उसने फैमिली की इच्छा के अगेंस्ट जाके एक मुसलमान से शादी की, और डेढ़ महीने पहले ही शादी की थी, मरने के डेढ़ महीने पहले ही। और जब, अब क्योंकि वो hindu, लड़का मुसलमान, मुसलमान ने कहा कि तुम कन्वर्ट हो जाओ, फोर्स किया, लड़की ने मना कर दिया कि मैं कन्वर्ट नहीं होंगी, ठीक, क्योंकि आपको पता है कि islam में, अगर मैं गलत हूँ तो मुझे करेक्ट कर सकते हैं, नॉन मुस्लिम से शादी करना हराम है एक तरीके से। तो आप अगर शादी करते भी हो तो उसको कन्वर्ट कर लीजिए, अपना काम कर लीजिए, कन्वर्ट कर लीजिए। तो कन्वर्जन नहीं हुआ, उसने मना कर दिया। और फिर उसके बाद क्या हुआ मैंने पहले ही बता दिया कि सर कटा हुआ मिला, ठीक, जंगल में फेंक दिया गया बॉडी को, ओके, और रॉड और तमाम हथियार बरामद हुए हैं, पुलिस ने सीज़ किए हैं। रिपोर्ट का ये कहना है कि एजाज़ ने अपने फ्रेंड शोएब के साथ मिलके अपनी ही पत्नी की हत्या की। मतलब इससे आप एक चीज़ पहले क्लियर कर लीजिए अपनी मेंटालिटी की रूह तक, अपनी, मतलब मैं जितनी डेप्थ तक इस चीज़ को एक्सेप्ट करेंगे, ले जाएंगे, उतना ही अच्छा है कि इसने, ऐसी मानसिकता के लोगों ने आ, ये ठाना हुआ है कि हम कन्वर्जन के ही मोटिव से शादी करेंगे या फिर सेक्सुअली अब्यूज़ करने के लिए, सोशली अब्यूज़ करने के लिए, हर तरीके से अब्यूज़ के लिए ही शादी करेंगे। और अगर हमारा मोटिव पूरा नहीं होता है तो हम ऐसे ही जान ले लेंगे। आप लोग सोच रहे होंगे मैं क्यों इतने हार्श वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन आपने एक बार भी नहीं सोचा कि मैं बिना प्रूफ के नहीं बोल रहा हूँ। पहले न्यूज़ आई, उससे पहले हत्या हुई, तो सीक्वेंस में देखें तो उसने पहले hindu लड़की से शादी की, कन्वर्ट करने के लिए फोर्स किया, उसने कन्वर्जन एक्सेप्ट नहीं किया, islam एक्सेप्ट नहीं किया, तो उसको मार दिया गया गला काट के, अपने ही फ्रेंड के साथ मिलके उसी के पति ने मार दिया। उसके बाद न्यूज़ आती है, पुलिस जांच करती है, उसके बाद मैं जाके आपके सामने ये बातें रखता हूँ। लेकिन आपको नोटिस क्या करना है कि मैं इतने हार्श वर्ड यूज़ कर रहा हूँ और हेटरेड स्प्रेड कर रहा हूँ। तो ये आपकी हिपोक्रेसी है, मेरी नहीं। इनके पिता का नाम है Laxminarayan. इनका ये कहना है कि जो लड़की है प्रिया नामक, उसने फैमिली की विश के अगेंस्ट जाके शादी की थी। अब आप ये समझिए कि फैमिली की विश के अगेंस्ट जाना, वो भी किसी और मज़हब में शादी करना, स्पेसिफिकली islam में, आपके लिए कितना घातक हो सकता है। मैं उन लड़कियों के लिए कहना चाहता हूँ कि आप प्लीज़ अवेयर रहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि आपकी किसी से ट्यूनिंग बन रही है तो आप उससे रिलेशन ना रखिए, लेकिन हर व्यक्ति अपना नेचर, अपना कैरेक्टर शुरुआत में आपके सामने नहीं दिखाता है। अगर दिखा दिया होता तो ये लड़की भी जिंदा होती। और मेरी सबसे ब्रूटल सलाह तो यही रहेगी कि प्लीज़ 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 मुसलमान से शादी करने से बचिए। सॉरी टू से, मैं अब और बर्दाश्त नहीं कर सकता कि हमारे समाज की, bharat की कोई भी लड़की ऐसे घिनौने हरकतों की वजह से उनका कत्ल कर दिया जाए, उनकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी जाए, उनको कहीं का ना छोड़ा जाए, जस्ट because उसने islam एक्सेप्ट नहीं किया। मतलब उसकी पहली गलती उसने मुसलमान शादी की, दूसरी गलती उसने islam ने एक्सेप्ट किया, मुसलमान नहीं बनी, तो उसकी जान ले ली गई। लोग कहते हैं कि ऐसे कुछ रेडिकल एलिमेंट्स होते हैं, मुझे नहीं जाना ना ऐसे रेडिकल एलिमेंट्स वाली मतलब मानसिकता के बीच में। मैं लड़कियों के लिए कह रहा हूँ कि आप लोग बच के रहिए, अवॉइड करिए ये ये हरकत अवॉइड करिए जो प्रिया से गलती हुई। जैसा मैं आपको बताया था, रिपोर्ट के अकॉर्डिंग लिखा कि मोबाइल फ़ोन डिसीज्ड का आ, और नाइफ, आयरन रॉड, कार, ये सब रिकवर हुए हैं। और the NSA will be invoked against them. Police का कहना है कि उनके खिलाफ रासुका भी लगेगी। कई किस्से तो मैंने ये भी सुने हैं कि जब आ, कोई मुसलमान किसी यंगर लड़की को फंसाता है, जैसे कि पंद्रह साल से नीचे हो, तो कुरान में लिखा है कि पंद्रह साल से ऊपर की लड़की से ही शादी करनी है, मुसलमान होनी ही चाहिए। तो ये लोग पहले क्या करते हैं कि कि अगर कम एज में शादी करनी है तो लड़की को पहले कन्वर्ट कर लेते हैं, तो इनका शरिया लॉ एक्सेप्ट करता है ये कि आप शादी कर सकते हैं। इंडियन कानून के हिसाब से ये लोग अभी भी नहीं चलते, अठारह साल वाली वैधता ये लोग नहीं मानते, तो ये लोग पहले कन्वर्ट कर लेते हैं। अब लड़की इस्लामिक है, कुरान को मानती है, मुसलमान है, तो शादी कर सकते हैं, एज का बैरियर ख़त्म।
इस वीडियो के एंड में बस मैं आपसे इतनी ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि ऐसे लोगों से बचें। लोग आपको अपने इंट्रोडक्शन में नहीं बताएंगे कि पहले प्यार से शादी करूँगा फिर कन्वर्ट करने की कोशिश करूँगा, नहीं मानोगी तो मार दूंगा। लोग सिर्फ यही बताएंगे कि मैं प्यार से शादी करूँगा, कन्वर्ट करने की कोशिश नहीं करूँगा, तुम जैसी हो वैसे एक्सेप्ट करूँगा, बस। और आप पिघल जाएंगे, फिर अगले दिन कट जाएंगे। और मैं चाहता हूँ कि इस स्टोरी को दूर दूर तक शेयर करिए, सबको अवेयर करिए, अपनी बहन बेटियों को बचाइए। खैर, टाइम क्या हो रहा है, हो सकता है शाम तक या चार बजे तक, पाँच बजे तक या कभी भी आ, मैं लाइव आऊँ। अगर आना होगा तो कम्युनिटी पोस्ट में डाल दूंगा, आप लोग बने रहिएगा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।